गुथियों का हल अपने भीतर है मनुष्य की आत्मा में एक ऐसा दिव्य प्रकाश मौजूद है जो यदि आलोकित होने लगे तो वह अपने प्रकाश क्षेत्र को स्वर्गिय बना सकता है स्वर्ग और नर्ग कोई स्थान नहीं वरण द्रिष्टी कोण है जब मनुष्य तमोगुणी तुछ, हीन, पतित, पाप द्रिष्टी अपना कर अपने सोचने और काम करने का धंग दूशित कर लेता है तो उसे अपने भीतर जलती हुई चिता जैसी जलन अनुभव होती है और बहरी जगत में संघर्ष, क्लेश, द्वेश, रोग, शोग, दारिद्र, चिंता, भय, पीडा, त्रास की परीस्थितियां बिखरी हुई द्रिष्टी गोचर होती है किन्तु यदि द्रिष्टी कोण उच्च स्तरिय हो उसमें सात्विक्ता, प्रेम, दया, करुणा, मैत्री, सेवा, उदार्ता, क्षमा, आत्मियता जैसे आदर्शों का समन्वै हो तो व्यक्ति का अंतह करण हर घडी संतोश, उल्लास, सुख, एवं शांती से भरा रहता है ऐसे व्यक्ति को आपने बाहरी जीवन में भी सर्वत्र, सौजन्य, स्नेह, सदभाव, सहयोग, एवं सत कर्मों का वातावर्ण ही फैला दीखता है यो यह दुनिया तीन गुणों से बनी है, इसमें भला बुरा सभी कुछ है, पाप और पुन्य का, देवत्व और असुर्ता का, दुख और सुख का, उचित और अनुचित का अस्तित्व यहीं है फिर भी व्यक्ति अपने दृष्टी कोण के अनुरूप ही परिस्थितियां प्राप्त कर लेता है भौरे के लिए इस बगीचे में फूलों की और गुबरीले कीडों को गोबर की प्राप्ती हो ही जाती है संसार बुरा भी है और भला भी यहां ना दुष्टों की कमी है ना सजनों की यह सब होते हुए भी हमारी दृष्टी कोण का चुम्ब कत्व अपने आप में एक ऐसा शक्तिशाली तत्व है जो अपने आकरशन से अपनी जाती की वस्तूओं आत्माओं एवं परिस्थितियों को खीच कर समीब जमा कर लेता है मकडी अपना जाला आप बुनती है उसी में फसी पड़ी रहती है हम भी अपनी परिस्थितियों की सृष्टी आप करते हैं और उसी में सुख दुख अनुभव करते हुए जीवन को हसते रोते व्यतीत करते रहते हैं आमतोर से ऐसा समझा जाता है कि हमारी वर्तमान परिस्थितियों के निर्माता कोई और है जब विप्रीत या कष्ट कारक कोई अवसर सामने आते हैं और उनके निदान के कारण ही धूंड खोज करनी आवशक होती है तब हम यह खोजबीन अपने भीतर ना करके अपने दोशों पर विचार ना करके बाहरी कारणों पर दोशारोपन करते हैं और यह प्रियत्न करते हैं कि दोशी कोई और सिध्ध हो जाए और हम अपने आपको निर्दोश मानकर संतोश कर लेने का कोई बहाना धूंड निकालें हम मेंसे अधिकांश के प्रयत्न ऐसे ही होते हैं मानविय बुद्धी भी जादू की पिटारी है इसे जिधर को लगा दिया जाए उधर ही अपनी मान्यता के समर्थन में कुछ ना कुछ तर्क प्रमान कारण गढ़कर सामने प्रस्तुत कर देती है फूस का भेडिया बना कर खड़ा कर देने की विध्या में यह जादू गर्नी परम प्रवीन है भीतरी मन जिस बात की आकांक्षा करे उसके समर्थन में वह कल्पना का पूरा महल नहीं नगर नहीं संसार ही गढ़ सकती है और छोटे बच्चे की तरहां मन को इस प्रकार जुठला सकती है मानों चंदा मामा को आकाश से उतार कर हथेली पर ही रख लिया हो हम में से अधिकांश को इसी भ्रम में भटकना पड़ता है अपनी गुथियों के समाधान का हल खोजते हैं पर वह मिले कैसे भूल भुलया में भटकने वाले दिग भ्रांत मनुष्य की तरहां हम वस्तुस्थिती को समझ कहां पाते हैं जो अपनी कठिनायों के कारण को समझें और उसका सही उपाई जानकर उसी के लिए सचेश्ट हों हमारी मान्यता यह होती है कि हम स्वयम निर्दोश हैं हम ना तो गलती करते हैं और न गलत सोचते हैं हमारे अंदर न दोश हैं न दुरगुण ना हमें अपने को सुधारने की आवश्यत्ता है न संभालने की जो कुछ खराबी है सब बहरवालों में हैं वे ही प्रतेक कठिन के जिम्मेदार हो सकते हैं इस मान्यता के स्थिर होते ही कुशागर बुद्धी वाले वकील की तरह मन अपना काम करना आरंभ कर देता है और मुकदमा चाहे जूठा ही क्यों ना हो उसे जिताने के लिए आकाश पाताल के कुलावे मिलाना आरंभ कर देता है देखते देखते इतने तर्क इतने प्रमान इतने कारण सामने प्रस्तुत हो जाते हैं कि मनुष्य उन्हें ही सत्यमानने लगता है और किसी प्रकार अपनी निर्दोशिता पर आत्म संतोश करता हुआ थोड़ा चैन आ लेता है अनेकूं व्यक्ती सोचते हैं कि उन्हें सताया गया है सताने वाले जो व्यक्ती समझ में आते हैं उनके प्रती क्रोध, द्वेश और प्रती हिंसा के भाव उठना स्वाभाविक है यह एक नई जलन अपने कश्टों के साथ और जुड़ जाती है और जले पर नमक छिड़कने की तरह और दुख देती है कई बार और भी सरल तरीका समझ में आ जाता है व्यक्तियों को दोशी ना समझ कर भाग्य, प्रारब्ध, विधाता, इश्वर, ग्रह नक्षत्र, भूद, पलीत आदी को कारण मानकर संतोश कर लेने की भी पधती का बहुत प्रचार हो चला है कारण यह है कि इन विश्वासों के आधार पर मनुष्य को अपनी विवश्टा स्विकार करने और द्वेश एवं प्रतिहिंसा से बचने का भी अवसर मिल जाता है दैव से, भाग्य से, ग्रह नक्षत्रों से द्वेश करने से भला क्यालाब यह सोच कर दुर्बल मानस वाले व्यक्ति भी अपना गम गलत कर सकते हैं वस्तु स्थिती सर्वथा भिन है, मनुष्य का अंतह प्रदेश जिस घटिया या बढ़िया स्तर का होता है उसे अपने अनुरूप व्यक्तियों, वस्तु एवं परिस्थित्यों को प्राप्त करने में देर नहीं लगते भीतरी प्रतिभाजब विकसित होती है, उसके प्रकाश से बाहर का सब कुछ जगमगाने लगता है इतिहास के प्रिष्थों पर द्रिष्टिपात करने से पता चलता है कि अधिकांश महापुरुष ऐसी अभाव ग्रस्त एवं हीन परिस्थित्यों में उत्पन हुए थे, जहां स्वाभाविक विकास की गुन्जायश बहुत ही कम थी यदे उनकी अंतरात्मा प्रबल मनस्वी ना रही होती तो उन्हे भी इस संसार के अनेक दीन हीन व्यक्तियों की तरह भाग्य करोना रोते हुए जिंदगी के दिन पूरे करने पड़ते पर हुआ इस से सर्वथा विप्रीत उन्होंने अपनी आंतरिक प्रतिभा के बल पर आगी को कदम बढ़ाए बढ़ते हुए कदमों को प्रोत्साहित करने वाला दैवी नियम इस संसार के आदी से ही बना हुआ है कहते हैं इश्वर उनकी सहायता करता है जो अपनी सहायता आप करते हैं पूरुशार्थी के आत्मविश्वासी कदम जिस राह पर बढ़ते हैं उसके रोड़े हडते ही हैं हिमालय से निकली हुई गंगा की समुद्र से मिलने की प्रदीप्त भावना को हजारों मील भूमी पर बिखरे हुए असंख्य अवरोध कहां रोक सकें गंगा की धड़ धड़ाती हुई धारा समस्त प्रतिरोधों को कुचल कर समुद्र तक जाही पहुँचती हैं प्रगती के पत पर बढ़ती हुई आत्मा भी क्यों रुकेगी उसे कौन रुकेगा हिमालय जैसा उच आंतरिक स्तर जिसका भी होगा और समुद्र जैसे विशाल लक्षय की आकांक्षा जिसको भी होगी उसका मार्ग गंगा की तरह ही प्रशस्त है उसकी लक्षय पूर्ती सरवथा सोनिश्चित है इस संसार में कोई बुराई नहीं कोई प्रतिकूलता नहीं ऐसा नहीं कहा जा रहा औरना यही प्रेरणा दी जा रही है कि बाहिय जगत में जो बुराईया एवं तुरुटियां है उन्हें सुधारा या बदलाना जाए यह तो करना ही चाहिए पर स साथ ही यह भी समरण रखना चाहिए कि सारे संसार को सुधार लेना या इच्छा अनुकुल बना लेना संभव नहीं। सारी प्रिथ्वी पर फैले हुए कांटे नहीं बीने जा सकते पर अपने पैरों में जूते पहने जा सकते हैं जिससे कांटों का प्रभाव समाप्त हो जाए। ठंडे लोहे से काटा जा सकता है। कीचर को कीचर से नहीं शुध जल से धोया जा सकता है। क्रोध को क्रोध से नहीं शांती से परास्थ किया जा सकता है। यदि हम स्वयम मलिन होंगे बुराईयों से सने होंगे तो दूसरों का सुधार कैसे कर सकेंगे। यदि हमारी भीतरी उल्जनों का जाला तना है तो बाहर की गुथियों को सुल्जाया जा सकना किस प्रकार संभव होगा इस संसार में अगणित कठिनाईयां मौजूद हैं इस मानव जीवन की अगणित गुथियां उल्जी पड़ी हैं उनका सुल्जाया जाना नितांत बीच चैन किसे मिल सकता है पर इन पहेलियों को सुल्जाते हुए हम यह न भूलें कि अधिकाश समस्याओं की जड़ हमारे भीतर है उनका समाधान भी हमारे अपने ही अंदर मौजूद है अपने को सुधारना अपने को बनाना अपने को बढ़ाना यही वह उपाई है जिस शिखर पर पहुचा जा सकता है जहां पूर्णता ही पूर्णता है जहां अभाव का शोख का भाई का दुख का एक कण भी शेश नहीं रहता पुस्तक अपना सुधार संसार की सबसे बड़ी सेवा लेखक पंडित श्री राम शर्मा आचार्य अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें कमेंट और शेयर जरूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल रिशी चिंतन को सबस्क्राइब भी कर लें साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन्स मिलत रहें धन्यवाद